जिला अध्यक्ष को भी किसी प्रकार की सूचना नहीं कि हम करने वाले ये प्रोटोकॉल का फॉलो नहीं हुआ तो ये किसके दबाव में हुआ, किसके कारण हुआ, क्या नहीं हुआ। हमें लगता है कि भाजपा का अपमान हुआ है, हमारे नेताओं का अपमान हुआ है। लेकिन ये क्या वजह थी कि हमारे नेता देवेंद्र फडणवीस जी के पास किसी प्रकार का निमंत्रण नहीं गया, भारतीय जनता पार्टी के पास निमंत्रण नहीं आया। कार्रवाई हम किसके खिलाफ मांगे ये हमें पता चाहिए पहला, कि ये किसी के दबाव में ये किया गया या प्रशासन की चूक है। क्योंकि।
एक एलिवेटेड ब्रिज क्या mira bhayandar की राजनीति में भूचाल लाने जा रहा है? दोस्तों, जिस महायुति का डंका पूरे लोकसभा चुनाव में लगातार बजता रहा, अब ऐसा लग रहा है कि उसी महायुति की दीवारों में दरारें पड़ रही है। ऐसा कहने के पीछे की वजह क्या है? वजह है mira bhayandar के पूर्व विधायक Narendra Mehta जी की Press Conference. दोस्तों, ये पूरी Press Conference हमारे चैनल पर आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन इस पूरी Press Conference का कितना असर mira bhayandar में आने वाले आगामी विधानसभा चुनाव में देखने को मिलने वाला है, इस पर इस वीडियो में हम थोड़ी सी नजर डालेंगे। साथ ही सवाल क्या-क्या उठ रहे हैं कि आखिर महायुति में दरारें पड़ी तो पड़ी क्यों, ये भी आपको इस खबर में हम बताएंगे, इसलिए आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं MB Live. दोस्तों, एलिवेटेड ब्रिज का उद्घाटन इस शहर में नई चर्चा का विषय बन चुका है। अभी तक तो देखिए ये जो विषय था यही था कि ब्रिज के लिए निधि जो है वो लाया तो लाया कौन, लेकिन अब उद्घाटन किसके कहने पर हुआ और गीता जैन, प्रताप सरनाईक के अलावा भाजपा की तरफ से किसी को क्यों नहीं बुलाया गया, अब चर्चा का विषय ये बन गया है। दोस्तों, पहले निधि थी चर्चा का विषय और अब ये चर्चा का विषय बन गया है। mira bhayandar में चुनाव से पहले ही महायुति की आंतरिक कलह जो है वो नजर आने लगी है, क्या ये कहा जा सकता है? mira bhayandar भाजपा जिलाध्यक्ष किशोर शर्मा और Narendra Mehta के साथ साथ पूर्व उप महापौर हसमुख गहलोत ने mira bhayandar महानगर पालिका पत्रकार कक्ष में Press Conference की। दोस्तों, हालांकि जिलाध्यक्ष होने के नाते ब्रिज के उद्घाटन को लेकर किशोर शर्मा जी ने आलाकमान से शिकायत की, ये तो पता चला, लेकिन ये इस शिकायत को लेकर किशोर शर्मा जी कुछ बोलते हुए नजर नहीं आए, ये थोड़ा अटपटा लगा। हाँ, पूर्व विधायक Narendra Mehta जी ने बहुत कुछ बोला। उन्होंने कहा कि भाजपा की तरफ से शहर का नेतृत्व वो कर रहे हैं, इसलिए अगर उद्घाटन में उन्हें नहीं बुलाया गया तो कम से कम जिला अध्यक्ष किशोर शर्मा जी को ही बुला लिया गया होता या किसी और को ही बुला लिया गया होता। मतलब भाजपा का कोई कार्यकर्ता, भाजपा का कोई पदाधिकारी, भाजपा का कोई नेता इस पूरे उद्घाटन समारोह में या इस उद्घाटन के दिवस पर मौजूद नहीं था। नाराज़गी तो दोस्तों इस बात को लेकर भी दिखी कि उद्घाटन के लिए अगर सीएम को बुलाया जा रहा है तो डिप्टी सीएम यानी उप मुख्यमंत्री यानी देवेंद्र फडणवीस जी को भी बुलाया जाना चाहिए था। इनविटेशन भेज देते कम से कम, वो आते ना आते वो अलग बात थी, लेकिन निमंत्रण जाना चाहिए था जो कि नहीं गया, ऐसा भी आरोप लगाया गया है दोस्तों। यानी भाजपा की तरफ से Narendra Mehta जी ने खुलकर नाराजगी जाहिर की है। उनका कहना है कि अगर ये अभी हुआ है तो आगे ना हो, इसकी जवाबदेही कौन लेगा। अब दोस्तों इस नाराजगी के पीछे की बैकग्राउंड स्टोरी क्या है, जरा आपको ये भी बता देते हैं थोड़े कम शब्दों में। मामला है 27 अगस्त यानी दही हांडी के दिन का, जिस दिन क्या होता है सुनिए ध्यान से। पूरे शहर में धूम मची थी दही हांडी की। इसी दिन प्रताप सरनाईक और महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे जी के पोस्टर जो हैं उसी एलिवेटेड ब्रिज पर लगा दिए गए थे, जो कि सिल्वर पार्क से प्लेजेंट पार्क तक बनाया तो गया था, लेकिन काफी समय से उद्घाटन जो है उसका टाला जा रहा था। कहा जा रहा था कि सीएम के हाथों उद्घाटन जो है किया जाएगा। फिर एक डेट तय होती है सत्ताईस अगस्त की और कहा जाता है कि दही हांडी से ज्यादा शुभ दिन जो है इस ब्रिज के उद्घाटन को लेकर नहीं मिल सकता है, तो उसी दिन जो है उद्घाटन का दिन तय किया गया। उसी रात सीएम साहब आने वाले थे, लेकिन आखिर में पता चलता है कि किसी कारणवश वो नहीं आ पाए दोस्तों। मगर उद्घाटन ऐसा नहीं है कि रुक गया, उद्घाटन हुआ। mira bhayandar 145 विधानसभा क्षेत्र की विधायक गीता जैन और 146 ओड़ा माजीवाड़ा के विधायक प्रताप सरनाईक की मौजूदगी में, साथ ही एमएमआरडी के कुछ अधिकारी थे, कुछ ऑफिशियल्स थे, उनकी मौजूदगी में उस ब्रिज का उद्घाटन कर दिया गया। अब विरोध भाजपा की तरफ से किया गया है, जिसमें खुद Narendra Mehta जी ने कहा है कि ये भाजपा का अपमान है, जबकि अपनी सरकार में हमने जब भी किसी प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया तो हर सम्मानित व्यक्ति को बुलाया, लेकिन इस बार ब्रिज के उद्घाटन में जो कि मेरे विधायक रहते देवेंद्र फडणवीस जी के नेतृत्व में प्रस्तावित किया गया था, उसी ब्रिज के उद्घाटन में हमें निमंत्रण नहीं मिला है। इस तरीके का आरोप जो है वो लगाते हुए नजर आए Narendra Mehta जी। अब सवाल दोस्तों आपसे है मेरा कि Narendra Mehta जी द्वारा जताई गई इस नाराजगी पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं? जो वो कह रहे हैं क्या वो सही है? और शुरुआत में जो शंका जताई गई, जो सवाल पूछा गया कि क्या इसे महायुति में कलह की वजह माना जा रहा है, क्या विधानसभा चुनाव से पहले भारी भिड़ंत हो सकती है, ऐसे कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं दोस्तों। इन सवालों पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या सोच है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगली किसी ऐसी ही वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।